प्राजिस्तान की भारती जंता पार्टी की टीम खुश है अचारे प्रमोट किस्टम हमारे साथ है मुक्तारबास नक्वी हमारता जुड़ गए है अचारे जी क्या आपको लगता है इंडिया गड़ बंदन का भविश्य भी अब खत्रे में है यहां से तो कॉंग्रेस मैं अचारे जी एक चीज़ मुझे लगता है कि कॉंग्रेस की हार से इंडिया गड़ बंदन का भविश्य उज्वल है संबफता मतला मुझे ऐसा लगता है क्योंकि कॉंग्रेस जीती तो फिर वो मुश्किल ओड़ी थी दूसरी पार्टियों को आज यहां प्रियांका जी समाजबादी पार्टी भी कह चुकिया चालू पार्टी से लेकर चिर्कुट तक तो कॉंग्रेस का हारना इंडि गठ बंदन अलाइंस के लिए शायद बैतर नहीं होगा अचारे जी देखी आमन जी और अमीज जी एक तो हमारी पार्टी हार रही है तो मैं बड़ा सदमे में हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ इस समय क्योंकि हमें बड़ी उम्मीद थी ये अलग बात है कि मैं हर हफते ये बात कह रहा था लगातार कह रहा था कि वही सनातन का विरोध मत करो मैं कह रहा था कि आप भाजपा से लड़ो बीजेपी से लड़ो लेकिन आप भगवान राम से मत लड़ो मैं रोज कहता था ये बात और मैं ये भी कहता था कि प्रधान मंतरी भारत का होता है वो सिर्फ भाजपा का नहीं होता प्रधान मंतरी का अपमान मत करो प्रधान मंतरी का सम्मान करो देश की जनता भारत के प्रधान मंतरी का अपमान करना बरदाश्त नहीं करती है चाहें वो कोई भी प्रधान मंतरी हो और एक बात जो बहुत इंपोर्टेंट कहने जा रहा हूं अमिश्देव गंजी वो यह है कि कांग्रेस में कुछ नेता ऐसे हैं जो हिंदुत से चिरते थे उन्होंने हिंदुत को कमजोर करने के लिए जातिवाद की राजनीती को बढ़ावा देना शुरू किया तो देश की जनता में यह मैसेज गया कि यह जाती जनगर्ना और जातिवाद की जो राजनीती हो रही है यह कांग्रेस की मूल विचार धारा के खिलाफ है तो यह बात के लिए हो गई दूसरा यह जातिवाद का जो मुद्दा उठाय जा रहा इसलिए उठाय जारा के हिंदुत को कमजोर करना हिंदू को स्प्लिट करना तो यह हिंदू धरम के खिलाफ फैसला हुआ तो यह बातें जो है जो है आज मैं आपसे सीधा पूछता हूं क्या ऐसे नेताओं में राहुल गांदी खुद शामिल है हाँ या ना क्योंकि वो भी बोल चुके हिं है वो उनको गलत फीडिंग देते हैं उन्हें गलत पट्टी पढ़ा देते हैं उन्होंने ही सब कुछ बरबाद किया है तो मैं राहुल रांदी जी को दोश्य नहीं मनता अरुस्टव बिशु करती हैं समाजवादी पारिश को कॉंगर्स पार्टी नहीं नहीं दे सकती कि वहाँ अगर वहां देती तो कया आपको लगता है हाना कि इससीत्तले की शुनामी मंद्ने पररदेश पार्टी में पॉलिटिकल है अरोगेंस तना था कि वो अपने आगे किसी को समझी नहीं नहीं थी कुछ जिफके अखिलेश यादव ने यही अखिलेश यादव जी को सीटें दी जा सकती थी यह दे देनी चाहिए थी लेकिन यहार सिर्फ इस वज़े से नहीं है आज अखिलेश यादव जी बड़े जानता हूं उनकी नेचर भी समझता हूं वो कमलनाज जी ने जो अखिलेश वक्लेश कहा उसको बड़े दिल पर ले गए थे लेकिन समाजबादी पार्टी की वजह से ही कांग्रेश नहीं हारी यह कांग्रेश की जो हार हो रही है वो सनातन का विरोध सनातन का श्राप ले मैं तो कह रहा हूँ सुनिये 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 aussi सुनिये पहली बात इंडिया गटबंदन नाम की कोई चीज इस चुनाम में नज़र नहीं आ रही थी दूसरी बात यह फैसले ही गलत थे कि आप हमें गाली दें हम आपको गाली दें राजीम और केंदर मैं देखहोंगे तो देश की जंता ने सोचा कि हमें मूर्ख बनार जा रहा है सिर्फ मूधी को बश्राइन के नाम पर हम एक है यह कोई logic नहीं है आप इंडा interest of nation politics करें गे यह इंडा interest on self politics करें गे तो सवाल इस बात का है मुझे जो में कारण लग मेरे से लाइज पर दिया